घबराने की कोई जरूरत नहीं। मेरे बेटे की एंट्री मतलब इन बदमाशों को डिसेंट्री।
खुद को समझता क्या?
PROMOTION होगी शुरू। क्या है फिल्म के प्रमोशन के Plans? कैसे करेगा पूरा देश cover? एक आम डायरेक्टर में और एक खास डायरेक्टर में ये फर्क है कि एक खास डायरेक्टर किसी भी कहानी को बड़े पर्दे पर इस तरह से दिखा सकता है कि फैंस उस कहानी में घुस जाए और अपने आप को उस कहानी का एक हिस्सा समझे। जब भी आपको कोई फिल्म बड़े पर्दे पर देखना चाहते हैं तो आप यही सोचते हैं कि आपको उस फिल्म से वो सब कुछ मिले जो कि आपको पैसा वसूल लगे, चाहे वो फिल्म में एंटरटेनमेंट हो, ड्रामा हो या सस्पेंस हो। ये सब कोई भी फैन एक फिल्म में पसंद करता है और यही वजह है कि ऐसी फिल्में जिनसे सस्पेंस और कई प्लॉट ट्विस्ट होते हैं, ये फैंस को काफी पसंद आती है। जब भी हम किसी एक कहानी का सीक्वल देखते हैं तो इन दोनों कहानियों को जोड़ने के लिए बहुत सारे ऐसे पॉइंट्स आते हैं जो फैंस को काफी पसंद है। लेकिन कभी-कभी एक सीक्वल में हमें दिख जाते हैं कुछ समय का गैप, क्योंकि इससे हमें फिल्म की कहानी में एक फ्रेशनेस देखने को मिलती है जो फैंस को एक नया अंदाज और एक नया एक्सपीरियंस देती है। हम बात कर रहे हैं आज pushpa फिल्म की, जिसने अपने बॉक्स ऑफिस रिकॉर्ड के साथ सबके होश उड़ा दिए थे। इस फिल्म की कहानी ने फैंस को इतना ज्यादा इंप्रेस कर दिया कि इस फिल्म के रिलीज के बाद भी सभी इस फिल्म के सीक्वल का इंतजार कर रहे हैं। जाहिर सी बात है कि allu arjun के pushpa राज के किरदार को फैंस ने काफी ज्यादा पसंद किया, जिसकी एक वजह ये थी कि ये किरदार काफी डाउन टू अर्थ और काफी साधारण किरदार था, लेकिन उनके अंदाज ने फैंस को दीवाना बना दिया। अब बात करते हैं इस फिल्म के सीक्वल की, तो हाल ही में हमने देखा pushpa स्टार allu arjun को इस फिल्म के सीक्वल के लिए अपने किरदार में, और हमने देखा कि फिल्म के सीक्वल के लिए allu arjun ने किया है थोड़ा वेट गेन। अगर हम पहले फिल्म से उनके इस फिजिकल ट्रांसफॉर्मेशन को कंपेयर करें तो जाहिर सी बात है कि उनका वजन थोड़ा बढ़ा हुआ दिख रहा है, यानी कि फिल्म के सीक्वल में हमें एक ऐसा समय दिखाया जा सकता है जो होगा थोड़ा ब्रेक के बाद। जाहिर सी बात है कि अगर ऐसा कुछ होता है तो फैंस के लिए ही और भी एक्साइटिंग बात है, क्योंकि कुछ समय के ब्रेक के बाद जब हमें फिर से pushpa की कहानी दिखाई जाएगी तो वो हमें और भी ज्यादा इंटरेस्टिंग लगेगी, क्योंकि अब हमें बहुत सारे नए एलिमेंट्स भी देखने को मिलेंगे। फिल्म के मेकर्स भी कुछ ऐसा ही चाहते हैं फिल्म के सीक्वल के लिए, और लगता है कि इसलिए ही उन्होंने किया है थोड़ा समय बीच में लेने का फैसला।
अब क्या फैंस को पसंद आएगा pushpa राज का ये नया अंदाज? ये देखने के लिए हमें करना पड़ेगा थोड़ा इंतजार। अब ये फिल्म जब भी थिएटर्स में आएगी क्या धमाका होगा, ये तो फिल्म के रिलीज होने के बाद ही पता चलेगा। अब हम तो इस फिल्म को देखने के लिए काफी एक्साइटेड हैं और आप बताइए हमें नीचे कमेंट सेक्शन में। अब इसी के साथ मैं मंगीशा लेती हूँ आप सभी से इजाजत। तब तक आप हमारी वीडियो को लाइक और शेयर करें और अपने मन पसंदीदा एक्टर्स और फिल्मों के बारे में लेटेस्ट खबरों के लिए चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।